नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सचिन देव और आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो है उन लोगों के लिए जो कि ज़्यादा वजन उठा लेते हैं, ज़्यादा EXERCISE कर लेते हैं या फिर कोई हैवी काम कर लेते हैं और उन्हें पेट की प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। आपने देखा होगा जिम गए, वेट ज़्यादा उठाया, पेट में प्रॉब्लम शुरू हो गई, मरोड़ा सा लगने लगा, बार बार टॉयलेट जाने का मन होने लगा, जैसे दस्त लग गए हों, ठीक है। और या फिर आपने कोई घर पर ही कोई हैवी काम कर लिया हो, कोई मेहनत मजदूरी जैसा काम कर लिया हो घर पर ही, आपने देखा होगा ना चिनाई लगी रहती है घर पे, मकान बने रह, बनते रहते हैं या कंस्ट्रक्शन का कोई काम चल रहा हो, तो आप भी मजदूरों के साथ, मिस्त्रियों के साथ हेल्प करने के लिए लग जाते हैं। थोड़ा एक मन सा भी करता है कि थोड़ी सी एक इच्छा सी जागती है कि भैया हम भी मदद करेंगे, ठीक है, अच्छी बात है। अब पता नहीं मदद करते हैं पैसे बचाते हैं, खैर कोई बात नहीं। तो उस दौरान क्या होता है, हमें आदत तो होती नहीं है, हमारी बॉडी को आदत होती नहीं है और हम वेट लिफ्ट कर लेते हैं ज़्यादा। तो उस दौरान क्या होता है, हमारे पेट में प्रॉब्लम शुरू हो जाती है, मरोड़ा हो जाता है अगले दिन ही, या फिर ऐसा लगता है कि जैसे टॉयलेट बार बार जाना पड़ रहा है या जाते ही हैं, टॉयलेट पतली आने लग जाती है, इस वजह से बहुत दिक्कत हो जाती है और ऐसा लगता है कि जैसे दस्त लग गए हैं और दस्त से ही बन जाते हैं। वो एक पेट का जब ज़्यादा प्रेशर पड़ा पेट पर तो वो दिक्कत हो गई, आंतों पे जोर पड़ा वो दिक्कत हो गई। अब ऐसी कंडीशन में क्या करें, देखिए पहली चीज़ दवाई तो मैं बताऊंगा ही, लेकिन साथ में थोड़ा सा मैं परहेज भी बताऊंगा, क्योंकि बहुत सी बारी क्या होता है ना, देखिए दवाई के साथ साथ परहेज भी जरूरी है। हम ये कहते हैं जी दवाई खाई थी आराम नहीं हुआ, मेरे भाई परहेज भी करो तभी अच्छा है। Prevention is better than cure, ठीक है, इलाज से परहेज बेहतर होता है। तो दवाइयाँ भी असर करेंगी लेकिन परहेज करना ही पड़ेगा आपको। तो परहेज मैं आपको बताता हूँ, जब ऐसी कंडीशन आ जाए, देखिए जो हो गया हो गया, मैं वहां तो नहीं जाऊंगा कि आपने क्यों उठाया, आपने क्यों वजन लिफ्ट कर लिया ज़्यादा, तो वो तो नहीं मैं कहूंगा। अगर ऐसी कंडीशन आ गई, अब आपको क्या करना है, हैवी फूड आपको नहीं लेना है, मैदा से बना हुआ खाना आपको नहीं खाना है, बेसन से बना हुआ आपको खाना नहीं खाना है, खिचड़ी, राजमा, उड़द की दाल, छोले और जितने भी तरह के फास्ट फूड हैं, मैदा में सारे फास्ट फूड आ गए भाई, मैंने कहा फास्ट फूड नहीं खाने, और मैदा से ही सारे फास्ट फूड बनते, चाहे वो मोमोज हो, चाहे वो चाउमीन हो, चाहे वो आपके और सारी कुछ भी चीज़ें हो, पिज्ज़ा वगैरह हो, तो आपको वो चीज़ें अवॉइड करनी है। आपको उस दौरान जब वो दस्त लग गए हैं, आपको टॉयलेट पतली आनी शुरू हो गई है, मरोड़ा लगना शुरू हो गया, उस दौरान आपको हल्का भोजन करना है, हल्का खाना खाना है। जैसे आप मूंग की दाल की खिचड़ी खाएंगे सर, आप दलिया खाएंगे, या तो वो नमकीन हो या फिर वो दूध वाला हो मीठा, ठीक है, आप ये ले सकते हैं। या फिर आप दूध के साथ आप ले सकते हैं ब्रेड। जो मैं बता रहा हूं सिर्फ वो खा सकते हैं, क्योंकि मैं बहुत सारा लंबा चौड़ा परहेज आपको नहीं बता सकता क्या खाना क्या नहीं। उसमें भी फिर आपके सवाल लेंगे, सर आपने ये नहीं बताया था तो क्या ये खा सकते हैं। आपको बता दिया मैंने, मूंग की दाल की खिचड़ी खा सकते हैं, दलिया खा सकते हैं, नमकीन या मीठा, या फिर आप खा सकते हैं ब्रेड दूध या चाय के साथ, ठीक है। फल में आप केवल और केवल केला खा सकते हो। अगर सर्दी का मौसम है और कंडीशन ये आती है आपको केला अवॉइड कर देना है, बाकी जो पहले, पहले चीज़ बताई वो खा सकते हैं। अगर गर्मी का मौसम है, नॉर्मल मौसम है, तो आप केला ऐड कर सकते हैं फलों में, इसके अलावा आपको कोई फल नहीं खाना है, ठीक है। आप ये चीज़ समझ लीजिएगा कि मैंने क्या चीज़ बताई है, क्या चीज़ का परहेज बताया है। इन चीज़ों को आप फॉलो करें दो से तीन दिन, वो खुद नॉर्मल आपकी कंडीशन हो जाएगी। जो आपके पेट की दिक्कत है ना, पेट पे जो प्रेशर पड़ा है, दवा पड़ा है, तो वो चीज़ें ठीक हो जाएंगी धीरे धीरे। लेकिन तीन दिन तक को आपको हल्का भोजन लेना है। आप अगर हैवी फूड लेंगे तो आंतें उसे नहीं पचा पाएंगी, वो जू का तू ऐसे ही निकल जाएगा, बार बार फिर टॉयलेट आपको जाना पड़ेगा, उससे आपको और वीकनेस आनी शुरू हो जाएगी। जो शरीर में अंदर के और भी पोषक तत्व आपके मौजूद है वो भी सब टॉयलेट के रास्ते से बाहर निकल जाएंगे। तो ऐसी गलती ना करें मेरे भाई, ठीक है। ये तो आपके परहेज हो गए। अब मैं आपको दवाई बताता हूँ कि आपको दवाई उसमें कौन सी लेनी है। जो पहली दवाई आपको लेनी है तो उसमें आपको मैं बताता हूँ उसका नाम, उसका नाम है मेट्रोनिडाजोल। ये है चार सौ एम जी में। एक एडल्ट की बात कर रहा हूं मैं, सत्रह साल से ऊपर की बात कर रहा हूं मैं। तो चार सौ एम जी में आपको ये दवाई लेनी, क्योंकि छोटा बच्चा कभी इतना, या जो यंग एज के होते हैं इतना वो नहीं करते हैं, इसके बाद ये जोश सा भरता है। अगर फिर भी कोई छोटी उम्र का इस कंडीशन को फेस कर रहा है तो मुझसे मैसेज करके पूछ सकता है फेसबुक पर। तो सत्रह साल के ऊपर की बात होती है, मेट्रोनिडाजोल चार सौ एम जी में आपको लेनी है। दूसरी जो गोली आपको लेनी है इसके साथ वो लेनी है जैनफ्लॉक्स। मैं ये जो मेट्रोनिडाजोल है ये तो मैंने आपको साल्ट बताया है, इसमें आपको किसी भी नाम से आपको मिल जाए दवाई तो आप उसे ले सकते हो। जैनफ्लॉक्स मैंने दवाई का नाम बताया, इसके अंदर है ओफ्लोक्सासिन, तो ये आपको दो सौ एम जी में लेनी है। जैनफ्लॉक्स दो सौ के नाम से आती है दवाई, अगर नहीं मिलती है तो ओफ्लोक्सासिन दो सौ के नाम से आप ये दवाई ले लीजिएगा। तीसरी जो दवाई लेनी है वो इसके साथ आप लगा लीजिएगा ओसी ट्वेंटी का कैप्सूल। बहुत से कहते हैं जी ये गैस तेजाब का कैप्सूल है और आप दवाइयों में बीच में जरूर बताते हैं। मेरे भाई मैं हर दवाई के साथ एक गैस तेजाब का कैप्सूल लगवाता हूं। कारण सीधा है कि हर इंसान की तासीर अलग होती है, हर इंसान को एक अलग ही उसके अंदर एक ऐसी चीज़ होती है कि वो दवाई को सूट होती है, उसे नहीं होती है कुछ उसे। तो ऐसे में आप उसके साथ थोड़ा रिस्क नहीं ले सकते। बहुत सी बारी क्या होता है, दवाई ली, उल्टी लग गई, पेट में दर्द शुरू हो गया, दाने दाने से शरीर पर निकल गए। इससे बचने के लिए ही ओसी ट्वेंटी का या रेबिटेक या रेबिकाइंड या फिर पेंटोप डी एस आर जो भी कैप्सूल है लगाए जाते हैं। तो तीन दवाई मैंने आपको बता दी है। पहली दवाई मैंने बताई आपको मेट्रोनिडाजोल चार सौ एम जी में, ये साल्ट है, दवाई आप कोई सी भी ले सकते हैं। जैनफ्लॉक्स दो सौ जिसमें ओफ्लोक्सासिन है दो सौ एम जी में, आप इस नाम से मिलते हैं, ठीक है, नहीं तो ओफ्लोक्सासिन दो सौ बता करके कोई दवाई ले सकते हैं। तीसरा है आपका ओसी ट्वेंटी कैप्सूल जिसमें ओमिप्राजोल है, अगर इससे मिलता है ठीक है, नहीं तो फिर आप ओमिप्राजोल कहकर दूसरा कैप्सूल ले सकते हैं, दूसरे नाम का कैप्सूल ले सकते हैं। तो ये तीनों दवाई आपको लेनी है सुबह शाम, सुबह शाम आपको दोपहर में दवाई नहीं लेनी है। एक खुराक आपको सुबह की होगी, एक शाम की होगी, तीन दिन तक आपको ये दवाई खानी है और परहेज भी आपको तीन दिन तक करना है। इसके साथ आपको जो पानी है वो उबाल के ठंडा करके रख लें, आप पानी उबालिए, एक बोतल में ठंडा करके रख लीजिए और उस पानी को ही पिए। आप ना तो सादा पानी पिए, ना ही आरओ का पानी पिए। बहुत से कहते हैं जी हमारे यहाँ आरओ लगा हुआ है, आरओ का पानी पीते हैं, बड़ा बहुत अच्छा पानी होता है। सबसे ज़्यादा परेशान आरओ वाले हैं, ठीक। तो आरओ वाले ये छोड़ दीजिए डिस्कशन, तो ये हमें नहीं करने हैं। आरओ का पानी मैं नहीं कह रहा हूँ, केवल उबाल कर ठंडा कर कर रखा हुआ पानी ही अच्छा है, आप उसे पूरे दिन में पिएं, तीन दिन तक उसे भी फॉलो करें। मेरे भाई अगर आप ये चीज़ करते हैं तो आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत नहीं होगी और आपको बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। अब एक चीज़ और, मैंने तीन दवाई बताई है। अगर आपको केवल दस से हैं, बार बार टॉयलेट जाना पड़ रहा है तो ठीक है, आप ये दवाई ले सकते हैं। बहुत से बारी क्या होता है, दर्द भी रहता है साथ में, पेट में लगातार दर्द रहता है, ऐंठन सी रहती है। अगर केवल दस्त है, बार बार टॉयलेट जाना पड़ रहा है, तो पिछली तीन गोलियां आप जो बताइए वो ले लीजिएगा। और अगर आपको दर्द भी है तो एक गोली और बता रहा हूं, उसे भी आप इसमें ऐड कर लीजिएगा। ये है आपको जो मैं दवाई बता रहा हूं, जीरोडोल एसपी, इसमें एसिक्लोफिनेक और सेरेशियोपेप्टिडेस है। तो दोस्तों अगर आपको, मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, आपको अगर इस नाम से नहीं मिलती है जीरोडोल एसपी से, हालांकि बहुत फेमस है, इस नाम से नहीं मिलती है, तो जो साल्ट है वो आपको मैं दिखा रहा हूं स्क्रीन पर, आप इनको देख करके दूसरी दवाई ले सकते हैं। तो टोटल करके आपकी चार गोलियां हो गई हैं, ठीक है। तो एक खुराक सुबह शाम सुबह शाम तीन दिन तक लेनी है। अगर दर्द है तो इस जीरोडोल एसपी को मिला लीजिएगा, अगर नहीं है तो पिछली तीन खुराक जो बताई हैं उन्हें ही फॉलो कीजिएगा। मैं गारंटी लेता हूं कि तीन दिन में आपको बेहतर रिजल्ट इसके मिल जाएंगे। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज लाइक करना ना भूले, शेयर करना ना भूले। अगली वीडियो में जल्दी मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार, धन्यवाद।